सरकार ने चालू खरीफ सीजन के लिए केंद्रिय पूल में 518 लाग टन चावल की खरीद का नुमान जारी किया है जो पिसले साल की तुलना में 1.60 से अधिक है पिसले सीजन में 509 लाग टन खरीदी हुई थी केंद्रिय एक खादिय सचिव सुधानशु पांडे के अधिक्षता में चावल खरीद और बौई पर राज्यों के साथ केंदर की बैटक में चर्चा हुई बैटक में चावल खरीद का अनुमान टै किया गया है इस बैटक में राज्यों के खादिय सचिवों के अलावा भारतिय खादिय निगम यानी FCI के वरिष्ट अधिकारी भी मौझूद थे खादिय अमंत्राले ने बियान में कहा है कि चालू खरीब विपनन सत्र के लिए 518 लग टन चावल की सरकारी खरीद का अनुमान रखा गया है पिछले साल के खरीब सत्र में जो की 509.8 दो लाख टन चावल खरीदा गया था सरकारी पूल में खरीदे जाने वाले चावल का यह अनुमान इस साल बारिश की कमी की वज़े से धान के रकबे में आई गिरावट को देखते हुए काफी एहम है एक अनुमान के मुताबिक पिछले साल की तुलना में इस साल अब तक धान की बुआई का रकबा भी 6 फिसद गिर चुका है इसकी वज़े से जानकार चावल के उतपादन में कमी की आशंका जता रहे हैं इस बैठक में खाद्यस अचीव ने राज्य सरकारों से मोटे अनाजों के खरीद पर विशेश ध्यान देने को कहा है उन्होंने कहा है कि जलवाईयू परिवर्तन की वज़े से गेहूं और चावल की उपज़ पर प्रतिकूल असर पढ़ रहा है लिहाजा मोटे अनाजों पर ध्यान देने की जरूरत है इसके चलते इस खरीब खरीदारी सीजन में राज्यों के राज्यों में 13.70 लाख मिट्रिक टन मोटा अनाज खरीदने को कहा गया है अभी तक राज्यों ने 6.30 लाख मिट्रिक टन मोटा अनाज खरीदा है सरकार धान की खरीद करती है जिससे मिलों को भेज कर चावल में प्रस्ट किया जाता है FCI के अलावा राज्यों के अपने संग्ठन भी सरकार की तरफ से तैन यूंतम समर्थन मुल्या पर इसकी खरीद करते हैं इसके लावा बैठक में मशीनी करीद खरीद विवस्था लागू करने पर भी चर्चा की गई है कि कम ब्याज दर पर उधार की जरूरत पर बल दिया जाए खरीद परक्रिया को किफायत बनाने के तरीकों पर भी इसमें चर्चा की गई है लेकिन फिलाल आपको बता दे कि अभी चावल की सरकारी खरीद बढ़ सकती है बिरो रिपोर्ट मार्केट टाइम्स टीवी